तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 15 फरवरी 2020 शनिवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज 12 में से 7 राशि वालों को सितारों का साथ मिलेगा और कार्य क्षेत्र में इन्हें आज सफलता मिल पाएगी। तो इन 7 राशियों में आज है मेष, वृषभ, सिंह, कन्या, तुला, धनु और मकर राशि वाले लोग। वहीं अन्य 5 राशि वालों को आज मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी। तो आज फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है, शनिवार का दिन है। आज का दिन मान है 11 घंटा 11 मिनट का। आज दिन की शुरुआत विशाखा नक्षत्र से होगी और आज वृद्धि एवं ध्रुव नाम के दो शुभ योग रहेंगे। आज चंद्रमा का संचरण तुला राशि में दिन के ग्यारह बज के उनसाठ मिनट तक रहेगा। इसके पश्चात चंद्रमा जो है वृश्चिक राशि में प्रवेश कर जाएंगे। और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के तेरह मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के बारह बज के सत्तावन मिनट तक अति शुभ श्रेष्ठ समय रहेगा। इस शुभ मुहूर्त में आप किसी भी शुभ व नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। किसी भी नई वस्तु की खरीदारी इस समय अवधि में आप कर सकते हैं। यह मुहूर्त बहुत ही श्रेष्ठ होता है। और आज अशुभ समय आरंभ होगा दुष्ट मुहूर्त प्रातः काल 7 बजे से आरंभ होकर के तो प्रातः आठ बज के उनतीस मिनट तक अशुभ समय रहेगा। इस अशुभ समय अवधि में आप किसी भी प्रकार के शुभ कार्य की शुरुआत नहीं करें, कोई भी नया काम शुरू आप नहीं करें। और आज राहु काल रहेगा प्रातः काल नौ बज के सैंतालीस मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के ग्यारह बज के ग्यारह मिनट तक राहु काल रहेगा। इस दौरान किसी भी प्रकार का लेन देन का काम आप नहीं करें, किसी भी प्रकार की खरीदारी आप नहीं करें और किसी को भी धन वस्तु आदि उधार में आप नहीं देवें। और आज दिशाशूल रहेगा पूर्व दिशा में। तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नए काम की शुरुआत नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा भी आप नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज जो है शनिवार का दिन है। आज के दिन कर्म फल प्रदाता भगवान शनि देव को समर्पित है। आज के दिन शनि देवता की सच्चे मन से उपासना करने से जीवन में दुख व संकटों का सामना हमको नहीं करना पड़ता है।
तो शनि देवता जिस पर कुपित हो जाते हैं उसके खराब दिन आरंभ हो जाते हैं, यानी जिस पर, जिसकी राशि पर ढैया शनि या साढ़े साती का प्रभाव होता है उस पर शनिदेव की अशुभ दृष्टि होती ही है, जिससे व्यक्ति को हर कार्य में बाधाओं का सामना करना पड़ता है। आर्थिक हो या सामाजिक या पारिवारिक जीवन हो, उसका तनावपूर्ण जीवन रहता है और धन खर्च अधिक होता है, धन संचय व्यक्ति नहीं कर पाता है, परिवार में कलह अधिक होता है, समाज में मान सम्मान उसे नहीं मिलता है और इष्ट मित्रों से भी उसका विरोध रहता है, क्रोध की उसके अंदर अधिकता रहती है। जिस किसी भी कार्य करने का प्रयत्न वह करता है उसमें उसे सफलता नहीं मिलती है। तो शनिदेव के प्रभाव से व्यक्ति राजा से रंक तक बन जाते हैं या गरीब से गरीब व्यक्ति भी धनवान बन जाते हैं। तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि देवता जो है दंडाधिकारी कहे गए हैं, यानी न्यायाधीश कहे गए हैं। तो जो व्यक्ति शुभ कार्य करता है उसे कभी शनि देवता नहीं सताते हैं। तो शुभ कार्यों में काम इस प्रकार से है कि गरीब, अनाथ व अपाहिज की सहायता करना एवं गौ ब्राह्मण व देवताओं की सेवा करना, दान पुण्य कर्म करने वाला जो व्यक्ति होता है शनिदेव की कृपा प्राप्त कर लेता है, जिससे उसे प्रत्येक कार्य में सफलता भी मिलती है, धन समृद्धि की उसे प्राप्ति होती है। इसके अलावा इसके विपरीत जो व्यक्ति कर्म करता है, अशुभ कार्य को करता है, जैसे कि चोरी करता है, धन की हेराफेरी करता है, हमेशा झूठ बोलता है और धन का अहंकार रखता है, गरीब व असहाय का जो अपमान करता है, गौ ब्राह्मण देवताओं का अनादर करता है, जुआ सट्टा आदि में धन का निवेश करता है, स्त्रियों का अपमान करता है और मादक वस्तुओं का अधिक जो प्रयोग करता है, तो यह सब अशुभ कर्म कहे गए हैं। ये ऐसे कर्म करने वाले व्यक्ति शनिदेव के कोप का भाजक बनते हैं। तो सभी ग्रहों में शनि का मनुष्य पर सबसे हानिकारक प्रकोप होता है। शनि की कुदृष्टि से राजाओं तक का वैभव जो पलक झपकते ही नष्ट हो जाता है। शनि की साढ़े साती दशा जीवन में अनेक दुखों विपत्तियों का समावेश भी करती है। अतः मनुष्य को शनि की कुदृष्टि से बचने के लिए शनिवार का व्रत करते हुए शनि देवता की पूजा अर्चना अवश्य करना चाहिए। शनि स्तोत्र के पाठ से मनुष्य के जीवन में धन धान्य की वर्षा होती है और सभी मंगल कामनाएं उसकी पूरी होती है। तो इस व्रत का आरंभ वैसे श्रावण मास से करना बहुत ही अच्छा होता है। श्रावण मास में प्रारंभ करने का इसका विशेष महत्व है। तो व्रत करने वाले स्त्री पुरुष को नदी, कुएं या किसी भी तीर्थ के जल में स्नान करके पीपल के वृक्ष पर जल अर्पण करना चाहिए और लोहे से बनी शनि देवता की मूर्ति को पंचामृत से स्नान करवा करके शुद्ध जल से स्नान करवाना चाहिए। वस्त्र आदि चढ़ाना चाहिए। वस्त्र में काले वस्त्र उनको अर्पण करना चाहिए।
और चावलों से बनाए गए 24 दल के कमल पर उनको विराजित करना चाहिए और काले तिल, पुष्प, धूप, तेल आदि से उनकी पूजा करते हुए शनि महाराज के 10 नामों का श्रद्धापूर्वक उच्चारण करना चाहिए। शनि देवता के 10 नाम इस प्रकार से हैं। इनका उच्चारण करने से शनि देवता की विशेष कृपा मिलती है। इनके नाम इस प्रकार से है: कोणस्थ, कृष्ण, पिप्पला, सौरी, यम, पिंगलो, रौद्रतको, बभ्रु, मंद और शनैश्चर। इन नामों का श्रद्धापूर्वक शनिवार के दिन उच्चारण करने से शनि देवता की विशेष कृपा हमको मिलती है। और पीपल के वृक्ष के तने पर सूत के धागे से 7 परिक्रमा करना चाहिए। शनिवार की पूजा सूर्योदय के समय करने से श्रेष्ठ फल मिलता है। तो 7 शनिवार तक व्रत करते हुए शनि के प्रकोप से सुरक्षा के लिए शनि मंत्र की समिधाओं से हवन करना चाहिए और राहु की कुदृष्टि की सुरक्षा से दुर्वा की समिधाओं से हवन करना चाहिए। केतु से सुरक्षा पाने के लिए केतु मंत्र के द्वारा कुशा की समिधाओं से हवन करना चाहिए और काली जौ, काले तिल से 108 आहुति प्रत्येक को के लिए देना चाहिए। फिर अपनी आर्थिक क्षमता के अनुसार ब्राह्मणों को भोजन करवा करके लोहे की वस्तु, धन आदि का दान अवश्य करना चाहिए। शनिवार का व्रत और पूजा करने से शनि के प्रकोप से सुरक्षा के साथ राहु केतु की कुदृष्टि से भी सुरक्षा हो जाती है। तो व्रत करने से धन संपत्ति, सामाजिक सम्मान और बुद्धि का विकास होता है। परिवार में पुत्र पौत्र आदि की प्राप्ति होती है। विशेष करके शनि देवता की कृपा सदैव बनी रहती है। तो आज आपकी जन्म राशि के अनुसार भगवान शनि देवता को प्रसन्न करने के कुछ सरल से उपाय आपको हम बताएंगे, जिससे आपको अपने कार्य क्षेत्र में संकटों का सामना नहीं करना पड़ेगा और आपका जीवन स्तर काफी अच्छा रहेगा। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज शुक्र ग्रह स्वयं राशि का गोचर संचरण हो रहा है, जो बाहर की यात्रा और दाम्पत्य जीवन के लिए आपके लिए बेहतर हो सकेगा। आपके पराक्रम में वृद्धि के योग रहेंगे। स्थितियां आपके लिए अनुकूल रहने वाली है। आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकेगी, इसलिए आपको प्रयासरत होना चाहिए। कार्य क्षेत्र में तभी आप सफल भी रहेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपका घरेलू जीवन में समस्याएं आपको उत्पन्न हो सकती है। इस स्थिति में आपका ध्यान अपने काम पर थोड़ा कम लगेगा। इस समय आपको अपने जीवन में कुछ परेशानी का सामना करना पड़ेगा। यदि आप विद्यार्थी हैं और पढ़ाई लिखाई से संबंधित किसी प्रकार से आप प्रयास कर रहे हैं तो आपको कामयाबी प्राप्त होने में थोड़ा विलंब हो सकता है, इसलिए आपको धैर्य धारण करना होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो नए संबंध की अपेक्षा आप रख सकते हैं। इसमें खास बात यह है कि बिना लाग लपेट या आधुनिक यौवन भरा रिश्ता आपका रहेगा। किसी ऐसे व्यक्ति के साथ संबंध बनने की उम्मीद रहेगी जो आपसे उम्मीद ज़्यादा करता हो, आपसे ज़्यादा आशा रखता हो। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो वित्तीय मामलों में आपके कौशल का प्रदर्शन करने का समय बेहतर रहेगा। अगर आप थोड़ा अतिरिक्त पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको अधिक प्रयत्न करना चाहिए और मन को एकाग्र रखते हुए काम करना चाहिए, तो कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको सुख व दुख दोनों मिश्रित परिणाम प्राप्त होंगे। थोड़ा सा तनाव भी उत्पन्न हो सकता है, इसलिए तनाव मुक्त रहने का प्रयत्न आपको करना चाहिए। यह आपके शारीरिक स्वास्थ्य के लिए हितकर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें और शनि देवता को तेल से स्नान करावें या तेल अर्पण करें। लोहे की वस्तुओं का उनके मंदिर में दान करें और श्रीफल चढ़ा करके शनि देवता की कर्पूर से आरती उतारे। यथाशक्ति शनि देवता के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। तो वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप पूरी परिपक्वता से मुद्दों से निपटने और छोटे तर्क वितर्कों को टालने में सक्षम रहेंगे। आपके जीवन में कुछ बड़े बदलाव की संभावना रहेगी। हालांकि यह परिवर्तन आपके लिए अच्छे साबित होंगे। आपको नए लोगों से मिलने का अवसर मिलेगा और आप उनसे आसानी से निपटने योग्य रहेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अपने काम में शॉर्टकट लेने का प्रयत्न आपको नहीं करना चाहिए। यह आपके काम को खराब कर सकते हैं और आपकी परेशानी बढ़ सकती है। धीमे और मजबूत कदमों से आगे बढ़ना आपको पेशेवर के साथ साथ आर्थिक सुरक्षा भी प्रदान करेगा। अच्छे और तर्कसंगत आर्थिक निर्णय लेते समय सावधानी आपको बरतना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो भावनात्मक मामलों के लिए समय बहुत ही स्थिर रहेगा। आपका अपने पार्टनर के साथ बॉन्ड और भी मजबूत होगा और आप अपने साथी के साथ कुछ बेहतरीन पलों का आनंद ले पाएंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपको अभी ऐसा एहसास होगा कि सफलता प्राप्त करने के लिए आपको अपने कौशल को विकसित करने की ज़रूरत है। तो धन कमाना, इसका सही प्रयोग करना आपको अच्छे से आता है, किंतु इस भाग दौड़ में स्वास्थ्य का ध्यान रखना आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें, इस समय आपके मानसिक तनाव में वृद्धि होगी, इसलिए तनाव मुक्त होकर के काम करेंगे तो शारीरिक और मानसिक रूप से आप काफ़ी स्वस्थ बने रहेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। तो नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें, शनि देवता की यथाशक्ति पूजन कर लेवें, काले वस्त्र और काली ध्वजा का दान करें और मिठाई का भोग अर्पण करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति शनि स्तोत्र अथवा शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि परिवर्तन आपको एक स्थायी आर्थिक अवस्था और स्थिति तक ले जाएंगे। समय आपके लिए शुभ फलदायी रहने वाला है। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। धन अचल संपत्ति के मामले में वृद्धि हो सकेगी तथा सगे संबंधियों से रिलेशन आपके काफी बेहतर होंगे। संबंध आपके मजबूत होने के कारण कार्य क्षेत्र में भी अच्छी उन्नति कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज क्रोध में निर्णय लेने से आपको बचना चाहिए और आउटपुट की मात्रा की जगह काम की गुणवत्ता पर अपने ध्यान को केंद्रित आपको करना चाहिए। यह कार्य यह आपके कार्य में महत्वपूर्ण परिवर्तन का संकेत रहेगा और यह बदलाव आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे, इसलिए उन्हें खुली बाहों से स्वीकार आपको कर लेना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो ज्ञान और अनुभव आपको आपके उस करीबी प्रेमी के माध्यम से प्राप्त हो सकता है, जिसके ऊर्जा और सकारात्मक दृष्टिकोण से भरपूर होने की संभावना रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो जो लोग निर्यात का काम करते हैं वे इस समय अपने व्यवसाय के लिए अच्छा समय पाएंगे और किसी प्रमुख गठबंधन में प्रवेश कर सकेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो अपने स्वास्थ्य और आहार में परिवर्तन आप पर गहरा प्रभाव डालेगा। कुछ मानसिक या आर्थिक कठिनाई आपको तनाव दे सकती है, इसलिए खान पान पर थोड़ा सा नियंत्रण बनाए रखें और तनाव मुक्त रहे तो आपका स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें और शनि देवता का यथाशक्ति पूजन कर लेवें। एक काले वस्त्र में काले तिल, काले उड़द रख करके अर्पण करें और एक श्रीफल चढ़ा करके शनि देवता की आरती उतारें। यथाशक्ति शनि स्तोत्र अथवा शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। तो कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप जो भी काम करेंगे उसमें धैर्य और विवेक से अपने धन के लालच को काबू करने और सफलता का स्वाद चखने में सक्षम रहेंगे। आप धार्मिक या पवित्र कार्यों में स्वयं को व्यस्त रख पाएंगे। इसके साथ साथ समाज के कल्याण हेतु आप दान धर्म का कार्य भी अच्छी प्रकार से कर पाएंगे, काफी सक्षम रह पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप अपने जीवन में सफलता के लिए माइलस्टोन का इंतजार कर रहे हैं, परंतु इसके साथ अपनी छोटी से छोटी उपलब्धियों को पहचानना आप नहीं भूलें। अपने किसी भी कार्य को अधूरा आप नहीं छोड़ें। सुनिश्चित करें कि जो भी काम आपने शुरू किया है वह सही समय पर आप, आपका पूरा हो जाए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप पति पत्नी दोनों की आपसी समझ, आपकी निकटता, अंतरंगता और संभवतः आपके संबंध काफ़ी अच्छे रह पाएंगे। दोनों के बीच प्रेम का व्यवहार बना रहेगा, जिससे परिवार का विकास अच्छे से आप कर पाएंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो उन लोगों के लिए समय व्यस्त ज़्यादा रहेगा। जो लोग ग्राहकों के साथ परामर्श का काम करते हैं उन्हें व्यस्तता भरा दिन आज रहने वाला है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो अपने खान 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 पान में बदलाव करने से आपकी सेहत पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। इससे आपकी समस्याएं दूर होगी और तनाव मुक्त आप रह पाएंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें, शनि देवता को तेल से स्नान करावें, काले वस्त्र अर्पण करें, थोड़े से काले तिल और काले उड़द भी रखें, मिठाई का भोग अर्पण करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और यथाशक्ति शनि स्तोत्र अथवा शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी। धन प्राप्ति के लिए किया गया प्रयास आपके लिए सफलतादायक हो सकेगा। आप अच्छे लोगों की संगति का आनंद ले पाएंगे। धन संबंधी मामले आपकी प्राथमिक सूची में रहेंगे। परिवार में किसी तरह की खुशी आपको परिवार के साथ समय बिताने का अवसर प्रदान करेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप अपने काम के करने के तरीके के कारण कई समस्याओं और असफलताओं का सामना भी कर सकते हैं, लेकिन आपकी खुद को संभालने और आगे बढ़ने की जो क्षमता है आपको उसकी सफलता की पहचान करवाएगी। खास तौर पर कार्यस्थल पर अपने सीनियर्स से आज आपको सलाह लेकर के काम करना चाहिए। आज पूरी प्रक्रिया आपको अपने नेतृत्व कौशल में करने की सलाह दी जा सकती है, जिससे आप अपने कार्यक्षेत्र में अच्छी उन्नति प्राप्त कर सकेंगे। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी से प्रेमपूर्ण व्यवहार करना आपके जीवन के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इससे दाम्पत्य जीवन आपका काफ़ी सुखद बना रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कामकाज के क्षेत्रों से अच्छा लाभ मिल पाएगा। यदि किसी नए कार्य का शुभारंभ आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, या जो कार्य आपके पास है उसका विस्तार करने का प्रयास भी आज आपके लिए सफलतादायक ही रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो इस समय आपको किसी भी प्रकार का जोखिम लेने से बचना चाहिए, क्योंकि यह किसी खतरे या दुर्घटना का कारण दुर्घटना का कारण बन सकता है। इसलिए उतावलेपन में कोई काम आज आपको नहीं करना चाहिए। यही आज आपके स्वास्थ्य के लिए हितकर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें, यथाशक्ति शनि देवता की पूजन कर लेवें और एक काले कपड़े के ऊपर काले तिल, काले उड़द, थोड़ा सा लोहा रख करके अर्पण करें और एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि देवता की आरती उतारें। यथाशक्ति शनि देवता के स्तोत्र या नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। तो कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको नए नए पकवान खाने का अवसर मिलने की उम्मीद ज़्यादा रहेगी। आप बौद्धिक रूप से काफ़ी मजबूत बनेंगे और आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा। ऐसे में आप अपने जीवन साथी के साथ मिलकर इस समय का आनंद लें। आपको आर्थिक लाभ होने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकेंगे। आय के नए नए स्रोत भी आज आपको मिल सकते हैं। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कई मामलों में यह समय आपके लिए मांगों से भरा हुआ हो सकता है। लोग ज़्यादा ही अपेक्षा आपसे कर सकते हैं और आपको सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत से जुड़ा हुआ कार्य भी करना पड़ सकता है। कार्यस्थल पर गंभीरता से आपको परेशानी हो सकती है, इसलिए यह जान लें कि कब आपको गंभीर होना है और कब नहीं होना है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज प्रेम की गहराई को आप समझ पाएंगे। अपने प्रेमी या जीवन साथी के प्रति अधिक सहनशील, करुणामय आप रहेंगे। अगर आप सिंगल हैं तो अभी आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिल पाएंगे जो हर चीज को लेकर उत्साही रहेगा, किंतु याद रखें कि आपको वह पहला कदम उठाने की आवश्यकता ही रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो व्यापार से आर्थिक लाभ प्राप्त होने के प्रबल योग रहेंगे। इस लाभ को पाकर आपका मन काफी संतुष्ट रह सकेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य के लिहाज से यह समय बेहतर रहने वाला है। आज आपका शारीरिक स्वास्थ्य पहले से काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। तो नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें और शनि देवता की मूर्ति के ऊपर तेल अर्पण करें, तेल से स्नान करावें। काले वस्त्र, काली ध्वजा का मंदिर में दान करें। ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ावें और कर्पूर से शनि देवता की आरती उतारें। यथाशक्ति शनि देवता के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला।
तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके विकल्प और निर्णय सही साबित होंगे और इसका परिणाम आपको अपनी इच्छा के अनुसार प्राप्त हो सकेगा या शायद जितना आपने सोचा है उससे भी बेहतर मिल पाएगा। आपके सगे संबंधियों से सहयोग प्राप्त होने की संभावना अधिक रहेगी। संतान पक्ष से भी आपको सहयोग प्राप्त हो सकेगा, जिससे अच्छी उन्नति आप प्राप्त कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि नौकरी आदि में आपके अधिकारी या बॉस के द्वारा आपके काम की प्रशंसा की जाएगी या उसे पहचाना जाएगा, किंतु इस पहचान को प्राप्त करने के लिए आपको भी कड़ी मेहनत करना होगी। आप पर कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां आ सकती है। आज आपके शत्रु पक्ष हावी भी हो सकते हैं, अतः किसी तरह की उलझन से दूर रहने का प्रयत्न आपको स्वयं को ही आज करना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय आप अपने रिश्तों को स्पष्ट और जितना हो सके उतना सरल बनाना चाहते हैं, तो आज आपको सरल व्यवहार करना चाहिए। आप पेशेवर और निजी जीवन दोनों के लिए एक सुरक्षित नींव बनाना चाहते हैं तो उसी ओर कदम आपको बढ़ाना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो अपने कल्याण प्रगति के लिए संभावित खतरों की पहचान करने के लिए आपको तेज और सतर्क होने की आवश्यकता रहेगी। लोगों का सहयोग और विचार शेयर करना आज आपके लिए काफी लाभप्रद रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो मानसिक व्याकुलता के साथ साथ आपके स्वास्थ्य में थोड़ी सी गिरावट हो सकती है, इसलिए अपने शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें। बेवजह की चिंता जित-, से जितना हो सके दूर आपको रहना चाहिए और अच्छे खान पान का प्रयोग आपको करना चाहिए, जिससे आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें और यथाशक्ति शनि देवता की पूजन कर लेवें। शनि देवता को एक काले कपड़े के ऊपर काले तिल, काले उड़द, थोड़ा सा लोहा रख करके अर्पण करें। ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ावें। कर्पूर से शनि महाराज की आरती उतारें। यथाशक्ति शनि स्तोत्र अथवा शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगले राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको भाग्य का साथ भरपूर मिलने वाला है। कामकाज के क्षेत्रों में लाभ प्राप्त हो सकेंगे। यदि किसी तरह का कोई निवेश आप करना चाहते हैं तो इस समय में आप कर सकते हैं, अच्छी सफलता पा सकेंगे, क्योंकि उसके लिए स्थिति अनुकूल भी रहेगी। धन धान्य में धन धान्य में आपके लिए वृद्धि होने की संभावना अधिक रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यह समय कई अनिश्चितताओं और नए अवसरों को अपने साथ में लेकर के आया है। आपको अपनी प्राथमिकताओं को पुनर्व्यवस्थित करने और अपने लक्ष्यों का मूल्यांकन करने की आवश्यकता ज़्यादा रहेगी।
किसी भी नए कार्य की शुरुआत परिणामों को लेकर अनिश्चितता से शुरू होगी, इसलिए धैर्यपूर्वक स्वविवेक से काम करने की आपके लिए आज आवश्यकता ज़्यादा ही रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपको जीवन साथी या प्रेमी के साथ सक्रिय रूप से बातचीत करने और अपने विचारों को शेयर करने की सलाह दी जाती है, क्योंकि वह आपके हीन और अनासक्त उत्तरों का गलत मतलब निकाल सकता है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो अपनी कार्य क्षमता के अनुसार कोशिश आपको करना चाहिए, जिससे कि समय के अनुसार धन प्राप्त होने में आपको सफलता प्राप्त होती रहे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको वाहन से विशेष करके सावधानी रखना चाहिए, किसी तरह की चोट चपेट इत्यादि की संभावना अधिक रहेगी। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। तो हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें, यथाशक्ति शनि देवता की पूजन कर लेवें, पंचमेवा और मिश्री का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ावें, कर्पूर से शनि देवता की आरती उतारें और गरीब व अनाथ व्यक्तियों को धन, वस्त्र आदि की सहायता करें। यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। किसी कार्य में का क्षेत्र में अच्छा लाभ आपको मिलने के योग रहेंगे। आर्थिक लाभ के लिए किए गए प्रयासों से अच्छी सफलता आपको मिलने वाली है। इस समय आप सामान्य से अधिक प्रभावशाली अपने आप को महसूस कर पाएंगे। अपनी बेहतरी के लिए किए गए बदलाव से आप अपने आसपास के लोगों को हैरान या प्रभावित भी कर सकते हैं। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस समय आप जो भी निर्णय लेंगे उसे बेहद ध्यानपूर्वक लेने की आवश्यकता रहेगी, अन्यथा पारिवारिक कलह होने की समस्या आपके लिए ज़्यादा हो सकती है, जिससा जिससे आपका मानसिक तनाव बढ़ सकता है। बढ़ी हुई जिम्मेदारियों को नियमित करने में थोड़ा सा समय और अधिक आपको लग सकता है, इसलिए धैर्यपूर्वक स्वविवेक से आप काम करेंगे तो आपको अच्छी सफलता हासिल हो जाएगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो कुछ समय तक आपके जीवन में कोई रोमांच या तामझाम नहीं है। पेशेवर मामलों में गड़बड़ी आपके रिश्तों में कुछ उथल पुथल पैदा कर सकती है, इसलिए सावधानी से कार्य व्यवहार करने की आज आपको आवश्यकता ज़्यादा ही रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि आप आर्थिक लाभ की दृष्टि से कोई इन्वेस्टमेंट करने का विचार कर रहे हैं तो कर सकते हैं, उससे भविष्य में अच्छा लाभ प्राप्त कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज शारीरिक स्वास्थ्य आपका सामान्य रहने वाला है, थोड़ा बहुत उचार उतार चढ़ाव आपको देखने को मिलेगा। इसके लिए आप नियमित दिनचर्या का पालन करेंगे तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें, शनि देवता को तेल से अभिषेक करावें और काले वस्त्र अर्पण करें, काली ध्वजा चढ़ावें, ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि महाराज की आरती उतारें और यथाशक्ति शनि महाराज के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। तो मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपकी माताजी के स्वास्थ्य में सुधार रहेगा। यदि कोई पुरानी समस्या है तो उससे राहत मिलने के योग रहेंगे और कोई अनजाना कार्य भी आज आपको करना पड़ सकता है। आज आपको तनाव या दबाव भी हो सकता है। आप में करियर शेयरिंग, प्रियजनों के साथ घनिष्ठ संबंध और एकता और संतुष्टि की भावना अधिक रहेगी। घर का माहौल आपके लिए काफी अच्छा रहने वाला है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि माहौल या आस पड़ोस में बदलाव की संभावना अधिक रहेगी, जैसे कि स्थान परिवर्तन या नौकरी आदि में बदलाव या केवल घर की मरम्मत या नवीनीकरण हो सकता है। घरेलू मामलों पर ध्यान दें, मौजूदा मतभेदों को दूर करने के लिए काम करते रहें। आज मुझ के बजाय हम पर जोर आप अधिक से अधिक देंगे तो आपको अच्छी सफलता हासिल हो जाएगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो यह समय आपके और आपके पार्टनर के बीच कुछ मतभेदों को लेकर के आ सकता है। हालांकि समझदारी से आप इन चुनौतियों से निपटने में सक्षम भी रहेंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो बाहर की यात्रा तथा कामकाज से संबंधित कोई समझौता आपके लिए सफलतादायक हो सकता है। आर्थिक मामलों में स्थितियां अनुकूल रहने वाली है, इसलिए किसी भी कार्य योजना को विस्तार देना आपके लिए सफलतादायक हो सकेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो उत्तम स्वास्थ्य को पाने के लिए आज आपको खान पान पर थोड़ा सा नियंत्रण रखना चाहिए और नियमित दिनचर्या का आपको पालन करना चाहिए, जिससे आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। तो हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जला करके शनि देवता की यथाशक्ति पूजन कर लेवें, पंचमेवा और मिठाई का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि देवता की आरती उतारें, यथाशक्ति शनि देवता के बीज मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि विदेशी या दूर कनेक्शन या यात्रा शायद दोनों की संभावना ज्यादा हो सकती है। मन एकाग्र चित्त करके किसी भी कार्य को सफल बनाने का प्रयास आप करते हैं तो वह आपके लिए काफी सफलतादायक रहेगा। आप अपने सुख साधनों में वृद्धि कर पाएंगे, जिससे घरेलू वस्तुओं पर आपका अच्छा खासा धन खर्च भी हो सकता है।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके जीवन में संतुलन में परिवर्तन आएगा या डगमगा भी सकता है। कई मामलों में असफलताओं के साथ साथ मतभेद भी हो सकते हैं। आमदनी में अप्रत्याशित नुकसान, पैतृक धन और कर्ज व उधार लिया गया पैसा आज आपके लिए मुख्य आर्थिक विषय हो सकते हैं। इसलिए धैर्यपूर्वक व्यवहार करने की आज आपको आवश्यकता रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपनी उम्मीदों को स्पष्ट तर्क संगत आपको रखना चाहिए। आप अपने रिश्तों में रोमांस लाने में सक्षम रहेंगे। अपने पार्टनर को रिझाने के लिए नए रचनात्मक तरीकों को खोजना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आप जिस किसी क्षेत्र में व्यवसाय या व्यापार कर रहे हैं उसमें उन्नति के अवसर आपको मिलने वाले हैं। किसी नए कार्य का शुभारंभ आप कर सकते हैं या किसी भी तरह के कामकाज को लेकर यात्राएं आपके लिए सफलतादायक हो सकती है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज स्वास्थ्य को उत्तम बनाए रखने के लिए आपको नियमित दिनचर्या का पालन करना चाहिए और योग ध्यान का भी आपको सहारा लेना चाहिए, जिससे आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें और शनि देवता के मंदिर में तेल का दान करें। ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें। एक काले वस्त्र के ऊपर काले उड़द रख करके उसके ऊपर लोहा रखें और एक श्रीफल चढ़ा करके शनि देवता की कर्पूर से आरती उतारे। यथाशक्ति शनि स्तोत्र अथवा शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यह समय आपके लिए साहस और उत्साह से भरा हो सकता है। किसी भी कार्य को जिम्मेदारी पूर्वक करने से कामयाबी मिलने की संभावना अधिक रहेगी। जीवन के अन्य रहस्यों को जानने के लिए पूरी तरह से तैयार आपको रहना चाहिए। आप यह जानते हैं कि आपको बेहतर काम कैसे मिल सकता है ताकि आपको उसमें मान्यता और सफलता प्राप्त हो जाए। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अगर आप एक बार अपने व्यवसाय या निजी जीवन दोनों को अच्छी तरह से संतुलित कर लें तो चीज़ें सब आपके लिए अच्छे से काम कर पाएगी। इस समय आप दूसरे कामों में मन लगा पाने में पूरी तरह असक्षम भी हो सकते हैं। ऐसे में आपको बिना मेहनत के, मेहनत से रुके हुए लगातार प्रयत्न करने की आवश्यकता रहेगी, जिससे आप कार्य क्षेत्र में अच्छी उन्नति प्राप्त कर सकेंगे। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज परिवार में तनावग्रस्त स्वयं को महसूस कर सकते हैं, क्योंकि न चाहते हुए भी आपके और आपके जीवन साथी के बीच किसी बात को लेकर किसी प्रकार की गलतफहमी उत्पन्न हो सकती है, जिससे आपके रिश्ते रिश्ते जो हैं बहस और लड़ाई में परिवर्तित हो सकते हैं। इसलिए प्रेम पूर्वक और अच्छा व्यवहार करना आज आपके लिए हितकर रहेगा।
आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो व्यावसायिक दृष्टि से यह समय आपके लिए उन्नतिदायक हो सकता है, क्योंकि शनि ग्रह धनु राशि में गोचर कर रहा है, जो व्यावसायिक दृष्टि से काफी अच्छा और आपके लिए उन्नतिदायक हो सकता है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो अपने शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति आपको सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। किसी तरह की समस्या होने पर सही समय पर उपचार कर लेवें और नियमित दिनचर्या का पालन आप करते रहें तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य पहले से भी काफ़ी उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका लाल रंग है। तो लाल रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दीपक जलावें और यथाशक्ति शनि देवता का पूजन कर लेवें। शनि देवता को काला वस्त्र अर्पण करें, काली ध्वजा उनके मंदिर के ऊपर चढ़ावें, ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें, काले कपड़े के ऊपर थोड़े से काले तिल रख करके थोड़ा सा लोहा रख देवें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शनि देवता की आरती उतारें और यथाशक्ति शनि देवता के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।